हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? उम्मीद है सब अच्छे से हो गए। आप सबको भगवान बहुत खुश रखे। दोस्तों, आप में से बहुत सारे लोग कमेंट्स करते रहते हैं कि कोई ऐसे तरीके बताइए कि हम Air Conditioner यूज़ करें और बिजली का बिल कम आए। तो इस वीडियो में मैं आपको छः ऐसे तरीके बताने वाला हूं। अगर आप उनको अपनाते हैं तो आपके Air Conditioner के ऊपर लोड कम पड़ेगा। इवन पीक में भी, यानी कि जब बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ती है तब भी आपके Air Conditioner को ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ेगी और जिसका रिजल्ट होगा कि आपके जो बिजली का बिल है वो कम आएगा। तो चलिए एक एक करके जानते हैं कौन से हैं वो ऐसे छः तरीके, छः पॉइंट्स जिनको हमें कंसीडर ज़रूर करना चाहिए वाइल यूजिंग Air Conditioner, ताकि Air Conditioner का लाइफ स्पैन भी बढ़े और उससे बिजली भी बचे, यानी कि वो ज़्यादा बिजली की खपत ना करे। तो दोस्तों, उन लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहूँगा जो लोग चैनल पर नए हैं, चैनल को Subscribe कर लीजिए और साथ में घंटे को भी दबा दीजिए ताकि आने वाले सभी वीडियोस के नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें। तो सबसे पहले जो पॉइंट है दोस्तों वो है कि AC का जो फिल्टर है, यानी कि जो डस्ट फिल्टर्स होते हैं इंडोर में लगे होते हैं, विंडो AC में आगे की तरफ लगा होता है, उसको पीरियोडिकली आपको साफ करना है। और इससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि आपको AC का कंडेंसर पीरियोडिकली साफ करना है। पीरियोडिकली का मतलब होता है कि टाइम टू टाइम आपको उसको साफ करना है, यानी कि पंद्रह दिन बाद या महीने बाद आपको उसको अच्छे से साफ करना ही करना है। इसके लिए आप कोई टूथब्रश यूज़ कर सकते हो या फिर अगर आप प्रेशर से पानी भी मार दोगे कंडेंसर पे तो भी वो साफ़ हो जाता है। अगर आप उसे टाइम टू टाइम साफ़ करते रहते हो तो आपको पानी से ही वो साफ़ हो जाएगा, कुछ ज़्यादा करना भी नहीं पड़ेगा। तो कंडेंसर का साफ़ होना किसी भी Air Conditioner के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। अगर कंडेंसर गंदा रहेगा तो आप समझ लीजिए कि बिजली भी वो ज़्यादा खाएगा और जब बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ेगी तो गंदा कंडेंसर होने के कारण आपका जो कंप्रेसर है वो भी ट्रिप होने लगेगा ओवरहीट के कारण। तो इसीलिए कंडेंसर का साफ़ होना बहुत ज़रूरी है। जब भी आप AC की सर्विस कराते हैं तो आपने देखा होगा कि इंडोर की कूलिंग को, कूलिंग कॉइल को बहुत ज़्यादा साफ़ किया जाता है, उसे प्रेशर वॉश किया जाता है, पता नहीं क्या क्या कर देते हैं, केमिकल वॉश वगैरह। तो आपकी ड्यूटी ये बनती है एज ए कंज्यूमर कि आप कंडेंसर कॉइल को भी उसी पैरामीटर से साफ़ कराइए, क्योंकि कंडेंसर कॉइल का साफ़ होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है किसी भी Air Conditioner के लिए। अगर वो साफ़ रहेगी तो यकीनन Air Conditioner के कंप्रेसर के ऊपर लोड कम पड़ेगा और आपका जो पावर सेविंग है वो भी होगा। और कंडेंसर से जुड़ी दूसरी बात भी आप हमेशा याद रखें कि कंडेंसर यानी कि विंडो AC के पीछे की तरफ जस्ट, या फिर जहां पर आपके आउटडोर लगा हो ये स्प्लिट AC का, तो वहाँ पर आप कोई भी कपड़ा ना सुखाएँ या किसी भी तरह से उस एरिया को ब्लॉक ना करें, ताकि जो कंडेंसर में से हवा निकल रही है वो रुके नहीं, वो अच्छे से थ्रो आउट हो और एनवायरनमेंट में मिल जाए। अगर उसके आगे कोई ऑब्स्ट्रक्शन होगा तो भी कंडेंसर ओवरहीट होगा और जिसके कारण कंप्रेसर को ज़्यादा काम करना पड़ेगा और बिजली ज़्यादा लगेगी। तो इन चीज़ों को दोस्तों बहुत ज़्यादा कंसीडर किया जाना चाहिए अगर आप पावर सेविंग चाहते हो। अब बात करते हैं दूसरे पॉइंट के ऊपर, और वो है कर्टेन्स और ब्लाइंड का यूज़ करना। दोस्तों आपके कमरे के अंदर अगर कोई विंडो है या कोई दरवाज़ा है तो एडवाइस मैं करूंगा आपको कि उस पर कर्टेन यूज़ कीजिए, क्योंकि दरवाज़ा हमेशा खुलता रहता है, छोटे बच्चे हैं घर में तो भी बार बार खोलते रहेंगे, लेकिन अगर उस पर पर्दा लगा रहेगा तो कूलिंग का बाहर जाना काफ़ी हद तक कम हो जाता है। इसी तरह से खिड़कियों के ऊपर आप ब्लाइंड्स यूज़ कर सकते हैं या कर्टेन्स यूज़ कर सकते हैं। तो मेन रीज़न यही है कि बाहर से जो गर्मी अंदर आ रही है रूम में उसको रोका जाए और उसको हम इसी तरह से रोक सकते हैं। सपोज कोई सन फेसिंग विंडो है तो अगर हम उसके ऊपर कपड़ा नहीं लगाएंगे या कर्टेन नहीं लगाएंगे, ब्लाइंड्स नहीं लगाएंगे, तो गर्मी जो है वो अंदर कमरे में आएगी और जो कूलिंग कर रहा है Air Conditioner वो उसके ऊपर हावी हो जाएगी और कूलिंग ढंग से नहीं हो पाएगी। तो ऐसे में अगर कर्टेन्स लगे रहेंगे तो आपके Air Conditioner को ज़्यादा काम नहीं करना पड़ेगा, जितनी ठंडक अंदर है वो बनी रहेगी। लेकिन जैसे ही गर्म हवा आती है तो Air Conditioner को और ज़्यादा हार्डर वर्क करना पड़ता है, जिसके कारण बिजली भी बहुत ज़्यादा खर्च होती है। तो आपको अगर बिजली बचानी है तो अपने कमरे में प्रॉपर कर्टेन या फिर ब्लाइंड्स की व्यवस्था कीजिए, ताकि आपका जो Air Conditioner है वो नॉर्मली काम करे और पावर सेविंग भी आपके लिए करे। अब बात करते हैं तीसरे पॉइंट के ऊपर, और वो है ज़्यादा टेम्परेचर को रखना अपने कमरे में। यानी ज़्यादा का मतलब ये नहीं है कि 40-50, ज़्यादा का मतलब ये है कि मैंने बहुत सारे लोग ऐसे देखे हैं, हो सकता है आप में से भी कुछ लोग वैसे ही हों जो AC को सीधा ही 18 या फिर 16 पे सेट करके चलाते हैं। उन्हें कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि बाहर कितनी गर्मी है या बाहर कैसा मौसम है, बस वो AC को जब भी चलाते हैं तो मिनिमम टेम्परेचर पर सेट करके चलाते हैं। और दोस्तों ये एक बहुत बड़ा कारण होता है electricity consumption का। और अगर आप ऐसे AC को यूज़ करते हो तो यकीनन आपके घर का बिल बहुत ज़्यादा आता होगा। दोस्तों कभी भी इतने लोएस्ट पे टेम्परेचर सेट नहीं करना चाहिए, हमेशा टेम्परेचर को 21, 22 या 24, 25 तक ही सेट करना चाहिए अगर आप पावर सेविंग करना चाहते हो तो। आप एक बात आ, मतलब सोच के देखिए कि अगर सपोज बाहर 40 डिग्री टेम्परेचर है और आपने कमरे के अंदर AC से 18 या 16 डिग्री सेट कर दिया, तो क्या आपको लगता है कि कमरे में 16 हो जाएगा? कभी भी नहीं हो पाएगा, क्योंकि एम्बिएंट इतना ज़्यादा है। तो कमरे में कितना हो सकता है? 25 हो सकता है, 24 हो सकता है, 23 हो सकता है। तो आप उसको उतना सेट कीजिए ताकि कंप्रेसर के ऊपर जब वो डिज़ायर टेम्परेचर पर पहुंचे तो लोड कम पड़े। लेकिन जब आप 16 या 18 पे उसे सेट कर देते हैं तो कंप्रेसर अपनी हाईएस्ट स्पीड पे चलता रहता है, चलता रहता है, जिसके कारण बहुत ज़्यादा बिजली खर्च होती है। तो मोटी सी बात दोस्तों ये समझ लीजिए कि अगर आप पावर सेविंग चाहते हो तो एक एक डिग्री भी उसके ऊपर असर डालती है। तो आप वही टेम्परेचर सेट करें अपने AC के ऊपर जितने टेम्परेचर के ऊपर आपकी बॉडी कंफर्टेबल रहती है। बिना वजह मिनिमम टेम्परेचर सेट करना छोड़ दीजिए। अब आता है चौथा पॉइंट और वो है अनयूज्ड स्पेस, यानी कि जो कोई ऐसा स्पेस है आपके रूम में जो यूज़ नहीं हो रहा है उसको बंद कर दीजिए या क्लोज कर दीजिए। अब ये अनयूज्ड स्पेस क्या होता है? सपोज कोई आपका कमरा है, उसमें अलमारी रखी हुई है और अलमारी का आपने दरवाज़ा खोल के रखा हुआ है, तो मुझे नहीं लगता है कि अलमारी के अंदर जो कपड़े पड़े हैं उनको ठंडा करने की कोई ज़रूरत है, आप उसको बंद करके रख सकते हो। ऐसे ही हो सकता है कि आपके कमरे के अंदर वैनिटी रूम हो या वॉशरूम हो, उसका दरवाज़ा भी आप क्लोज रखें ताकि जो ठंडी हवा है वो कमरे के अंदर ही रहे, अनयूज्ड स्पेस के अंदर जाकर वो ख़राब ना हो। क्योंकि अनयूज्ड स्पेस अगर खुला रहेगा तो ठंडक के ऊपर इम्पैक्ट पड़ता है और आपका जो रूम है वो देर में डिज़ायर टेम्परेचर के ऊपर पहुंचेगा, और जब वो देर में डिज़ायर टेम्परेचर के ऊपर पहुंचेगा तो कंप्रेसर को उतने ही ज़्यादा टाइम के लिए हाई एफिशिएंसी पे काम करना पड़ेगा और जिससे बिजली भी ज़्यादा खर्च होगी। तो आप अपने रूम को जितना पैक्ड रखेंगे और अनयूज्ड जो स्पेस है उसको क्लोज रखेंगे या बंद करके रखेंगे ऐसी चीज़ों को, तो कूलिंग बहुत जल्दी होगी और पावर सेविंग भी होगी। अब अब बात करते हैं पांचवें पॉइंट के ऊपर और वो है एनर्जी सेविंग मोड। दोस्तों जो भी Air Conditioner हो उसमें बहुत सारे मोड होते हैं। किसी किसी AC में एनर्जी सेविंग मोड नहीं होता है, लेकिन ज़्यादातर आजकल जो AC आ रहे हैं उन सभी में आपको मिल जाएगा पावर सेविंग मोड। और दोस्तों पावर सेविंग मोड इसलिए ही दिया जाता है ताकि आपके Air Conditioner के ऊपर कम लोड पड़े और पावर जो है वो सेव हो, यानी कि electricity सेव हो। लेकिन कुछ लोग ऐसे हैं जो कोई भी मोड को कभी चेंज ही नहीं करते, हमेशा कूल मोड पे ही चलाते रहते हैं और कंप्रेसर जो है वो अपने हाईएस्ट एफिशिएंसी पे काम करता रहता है, जिसकी वजह से electricity bill ज़्यादा आते हैं। तो दोस्तों जो मोड्स दिए जाते हैं, बेशक ड्राई मोड हो गया, इको मोड हो गया, पावर सेविंग मोड हो गया, इस तरह के जितने भी मोड होते हैं इनको टाइम टू टाइम हमें यूज़ करना चाहिए, क्योंकि अगर वो मोड वहाँ पर दिए गए हैं तो उनको अगर यूज़ करेंगे हम तो Air Conditioner का एक्सपीरियंस बहुत अच्छा रहता है और वो अकॉर्डिंग टू एम्बिएंट काम करता है और पावर भी सेव करता है। और जो ये पावर सेविंग मोड है, काफ़ी लोग पूछते रहते हैं इसके बारे में भी, तो पावर सेविंग मोड ज़्यादातर आपको नाइट में यूज़ करना चाहिए, क्योंकि नाइट में एम्बिएंट टेम्परेचर कम होता है तो आपके जो AC को काम कम करना पड़ता है, तो इस चीज़ को हमेशा ध्यान रखें। Now come to last point and that is don't blast the AC. जी हाँ दोस्तों, ब्लास्ट के नाम से डर मत जाना आप। ब्लास्ट का मतलब ये होता है कि अपने AC के ऊपर बिना वजह लोड मत दीजिए। बहुत सारे लोग मैंने देखा है, गाड़ी में भी ऐसा कुछ लोग करते हैं, 10 मिनट के लिए AC चलाएंगे, कमरा ठंडा हो गया फिर बंद कर देंगे, फिर 10 मिनट के लिए चलाएंगे, कमरा ठंडा हो गया फिर बंद कर देंगे। तो ऐसे में जो AC का कंप्रेसर है उसको अपनी हाईएस्ट एफिशिएंसी पे काम करना पड़ता है, क्योंकि जब आप AC को बंद कर देते हो तो आपका कमरा फिर से गर्म हो जाता है, और दोबारा से गर्म कमरे को जब ठंडा करने के लिए आप AC को ऑन करते हैं तो कंप्रेसर अपने हाईएस्ट स्पीड पे चलता है, जिसकी वजह से पावर बहुत ज़्यादा कंज्यूम होती है। तो दोस्तों ये बहुत ही गलत होता है। आप इंटरवल में उसको यूज़ करने से बजाय उसको हाईएस्ट टेम्परेचर पे, यानी कि आप 18 पे सेट करके उसको 10-10 या 20-20 मिनट के लिए चला रहे हो, उससे बेटर है कि उसको 23 या 24 पे सेट करके इकट्ठा ही 6 घंटे चला लो। मैं आपको यकीनन कह सकता हूं कि आप हाईएस्ट टेम्परेचर पर उसको सेट करके चलाओगे तो पावर सेविंग भी होगा और आपको बहुत ही अच्छा एक्सपीरियंस भी होगा एयर कंडीशनिंग का, और, और आपके AC का लाइफ स्पैन भी बढ़ जाएगा और उसके कंप्रेसर की लाइफ भी बढ़ जाएगी, क्योंकि बार-बार उसको ऑन करना ऑफ करना, इससे बहुत सारी चीज़ों पे असर पड़ता है। उसके कैपेसिटर वीक हो सकते हैं, पीसीबी के ऊपर असर पड़ता है, मोटर्स के ऊपर असर पड़ता है। लेकिन एक चीज़ कंटिन्यू चलती रहती है तो इतना असर नहीं पड़ता है, वो अच्छे से परफॉर्म करती है। तो दोस्तों ये थे वो सारे पॉइंट्स जो मैं आपके साथ डिस्कस करना चाहता था, क्योंकि पावर सेविंग के मामले में बहुत सारे लोग मुझसे पूछते रहते हैं, तो मुझे लगा कि ये वीडियो बहुत ज़रूरी है बनाना, ताकि आप लोगों को ये सारे पॉइंट्स पता होने चाहिए, तभी आप किसी भी AC से पावर सेविंग करवा सकते हो या पावर सेविंग का उससे बेनिफिट ले सकते हो। दोस्तों बेशक आपके घर में इन्वर्टर AC है या नॉर्मल AC है, लेकिन आप इन सभी स्टेप्स को अगर फॉलो करते हैं तो आपको पावर सेविंग का फ़ायदा ज़रूर मिलेगा और एक अच्छा एयर कंडीशनिंग का एक्सपीरियंस भी मिलेगा। दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही, मैं मिलूंगा आपको किसी नई वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए और साथ में घंटे को भी दबा दीजिए ताकि आने वाले सभी वीडियोस के नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहेंगे। तो चलिए मुझे दीजिए इजाज़त, गॉड ब्लेस you दोस्तों।